वेलकम टू अबर यूट्यूब चैनल एजुकेशनल सेंटर नाइंटीन फॉर्टी सेविन पर फ्रेंड्स में एंटीपीसी बालों के लिए बता दूं के नियू अपडेट निकल कर आ रही है उनके लिए बहुत बड़ी खुसकरी निकल कर आ रही है कि उनके एक्जाम 28 तरह स से 100% स्टार्ट हो चुके हैं तो दोस्तों आज एक नोटिस दिया गया है 1712 2020 में यहां पर आपने देख लिया होगा नोटिस फोर सेडूल ऑफ सीविटी बन एक्जाम फोर एंटीपीसी अंडर सीए नंबर बन ट्वैंटी नाइंटीन तो दोस्तों यहां पर साप साप दे यहां पर यह ने लिंक को चूल कर दिखाओंग सब्सक्राइब करना दोस्तों दोस्तों ने कर रही है रहा है वैं यह द्याने सक्वेस को उस्तों निक निकर है रही है वहां ना खूलने माला टीपी सी सिडूल सत्रा बारा दोहजार बीस पीडीए दोस्तों पीडीएफ के रूप में हमें नोटिस दिया गया है यहां पर लिखा है किताव है को प्ट्रेंट्स यहां पर लिखा है कि गवर्रमेंट ऑफ इंडिया Ministry of Railway Railway Requirement Board CN1 2019 दोस्तों यहां पर दिखाया फॉल फॉल रिक्वर्मेंट ऑफ बेर्यर्स एंटीपीसी ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट पोस्ट नोटिस ओन एक्जाम सेडूल यहां पर जारी कर दिया गया है तो दोस्तों यहां पर पोइट रहे हैं पाच पोइंट जिसमे फॉइए रहा हैं और यहां पर वाईजर्स दे पाएंगे करोड 25,00,00,00 कंडिटेट में से 23,00,00 कंडिटेट में एक्जाम दे सकते हैं ठीक है थीक से स्टूल जानी कर दीया गएग दोस्तव पहले यह जो है पहले फष्ट पेस का होगा ठीक है उसके पास सैगेंड फेस का एक्जाम होगा उसके बाद अगर जरूत पड़ी तब थर्ड पेस वहाँ पर एपलाई किया जाएगा दोस्तों यहाँ पर जो है ओली तेरा लाख कंडिडेटिस में एक्जाम दे पाएंगा फश्ट पेस में दोस्तों आपने दे रखा है यहाँ पर आपको डेट पढ़ लिए होगी आप लिखा है 28 12 2020 से 13 जनवरी 2021 तक यह मतलब यह वाला एक्जाम चलने वाला है जिसमें की 23 लाख इस्टुटेंट अपना एक्जाम देंगे तो दोस्तों आप यह मस्तोचना कि आपका इस वाले टाइम में आपका एक्जाम नहीं होगा तो दोस्तों आपका अगर इस फश्ट में नहीं हु जो मतलब एक्जाम होने वाला है क्योंकि यह नहीं आपको पता है कि COVID-19 की जो महामारी चल लाई है उसकी गाइडलाइन को जारी कर दिया गया है उसके अनुसार दोस्तों गवर्नमेंट ने फैसला लिया है कि आपका एक्जाम फेस बाइस होगा तो दोस्तों धीरे धीरे ए कर दिया जाएगा उसका फुल जारी आपको एक्जाम केंडीयों इसमें चैसला बतादी जयाएगा कि आपकी अपका एक्जाम केंडी यह ने जाया तक चलने बाला है यहाला फेस बन नैस एटियों ने स्थ आयका इंकि ना गया tendinnen जाएँगे और उसमें कब से कब तक आपका एकजम चलने बारा है तो दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट दिया आपको बता दू मैं यहां पर बहुत इंपोटेंट पॉइंट दे रखा है यहां पर यहां देकर आप दोस्तों जो हमारे जो 28 से लेकर 28 दिसंबर से 13 जनवरी तक का जो जारी गया उन कंडिडेट के बारे में बता दिया गया है तो दोस्तों आप बता दिया गया है कि आपको जो है कैसे अपना लिंक डाउनलोड करना है कैसे अपना जो मतलब बहुत कल 18 तारीक है कल साहिद आपको वहां से बैफ साइट से आपको एक लिंक मिलेगा बहाँ पर आप अपना दरिश्टिस नंबर डाल कर अपनी सिटी अप आपना जो 10 दिन पहले आप बहुत साथ देख सकते हैं और ट्रेवलिंग पास अपना जो एसई और एस्टी वाले हैं वह अपना बहां से डाउनलोड करकर ले जा सकते हैं ठीक दोस्तों वहां से अपना जो एड़मिट कार्ट जो आपका आपका बुआएगा यहाँ पर चा आप इतन फॉर्म में और अपने जो मॉवाइल नंबर रखा है उसको आप चेक कर दे रहिएगा कब आपके पास email आने वाला है कब आपके पास message आने वाला है कि आपका admit card जारी कर दिया गया है यहां पर दिया गया है उन्हें एक message दिया गया है बोड की तरफ से कि आप tension ना लें यहां पर दिया गया है यहां पर दोस्तो दिया गया है on दोस्तों आप पड़ लीजिए आप साफ साफ दे रखा है कि कि हांप city or date message मेसेज बिल भी डिस्पलेड दोस्तों आपको एक मैसेज सो करेगा जैसे दोस्तों आप अगर अपना रजिस्टेशन नंबर डालेंगे उस इमेल पर तो आपको एक मैसेज दिखाएगा डियर कंडिडेट यू आर नॉट सेडूल्ड इन दा प्रिजेंट फेज पिलीज बेट इन फॉर्मेशन फॉर आर बी एस ठीज दोस्तों यहाँ पर फॉर्म फॉर्म अर बीएस ठीज दोस्तों जब दोस्तों आप आपका अगर एक जाम तेरा तारिक से पहल तेरा तारिके बाद होना है यानि कि सेकंड फेस में अगर आपका एक जाम होगा तो दोस्तों आपके लिए एक message सो करेगा वहाँ पर display पर यह वाला यहां से यहां तक यहां लिखा लिखा गया है dear candidate you are not settled in the present face please wait for information from rrbs ठी उस तो यहाँ पर आपको यह message सो करेगा अगर आपका face बनवे face बनवे admit card नहीं आएगा अगर आपका exam नहीं है अगर आपका face 2 में है तो आपको यह वाला message सो करेगा ठीक फ्रेंट्स और जिनका exam है तो उनकी login करते ही तुरंत उनकी exam city और पूरा सारा ब्यवरा खुल जाया है तो दोस्तों नेक्स इसमें आपको बता दूम नेक्स पॉइंट नंबर चार्ड दिया है इसमें forward application registration नंबर लिंक दोस्तों आपको बता दूम कि कुछ लोगों का email आ रहा था कुछ लोगों मैसेज आ रहा था कि की सर हमारा जो की हमारा जो रिष्टर नंबर वो खो गया है password खो गया है तो हम कैसे अपना admit card download कर पाएंगे कैसे क्या करेंगे उन लोगों बहुत tension हो रही थी दो यहां पर जाकर अपना अपना जो है क्या बोलते हैं admit card download कर सकते हैं ठीक तो without registration नंबर के तो बहाँ पर जो कुछ मांगे का वह आपको देना पड़ाएगा ठीक तो आपका रिष्टर नंबर बहां से आपको मिल जायागा ठीक तो आप tension मत करना कि आपका फॉर्म हो गया है औ कि वह only जो आपके लिए जो बैफ ऑफिसियल बैफ साइट है उसी पर भरुसा करें और किसी और साइट पर भरुसा ना करें ठीक बनेंट आपको यह message किया गया है बहुत important message किया गया दोस्तों कि आप only जो official website rrb ntpc या rrb की ठीक तो आप उसी website पर believe करें दोस्तों यह जो dated 17 12 2020 ठीके फ्रेंड्स यहाँ पर आपके लिए message दे चुके है थी उस्तों आप आपका जो कल डेट आने वाले question कल 18 तारिक है तो कल आपके लिए जहां तक है उम्मीद है कि कल आपके लिए website खुल जाएगी बहाँ पर आप अपना प्रशियल नमबर डार के अपनी city exam date यह subscribe करना अगर आप new है